देख रहे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ रश्मी ब्यार में पाच सीटो पर राजसभा का चुनाव होना है लेकिन इस चुनाव के अगर हम बात करें तो इसको लेकर ब्यार की असियासत पूरी तरह से गर्माई हुई है खास करके हर कोई ये जानना चाहता है कि क्या इस बार दोबारा से रसिपी सिंग को मुख्य मांतरी नितीश कुमार रासभा भेजेंगे और यही बचा है कि सवाल पर शंसाए बरकरार है लेकिन इस बीच ताजा तस्वीए सामने आई है जहाँ पर मुख्य मांतरी नितीश कुमार और रसिपी सिंग की मुलाकात होई है लेकिन ये मुलाकात बेहत दिल्चस्प है दिल्चस्प आखिर क्यों है ये हम आपको आगे बताएंगे लेकिन इस वक्त बात करें तो ये एक्स्क्लोजिव तस्वीर है हमारे पास आई है जिसमें सियम नितीश कुमार और रसिपी सिंग की मुलाकात हो रही है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से सियम नितीश कुमार और रसिपी सिंग मिल रहे है लेकिन इस तस्वीर के अगर हम बात करें तो इसकी डिटेल्स हम आपको आगे देंगे लेकिन इस वक्त बिहारवे रासवा चुनाव को लेकर जेडियो में उमिदवार के चयन पर मन्थन जारी है शुक्रवार की शाम पाटी के नेताओं की एहम बैठक बुलाई गई जिसमें नितीश कुमार ने सभी मंत्रियों और वधाईकों को बुलाया और उनकी राए भीली सभी मंत्री और वधाईकों ने उमिद्वार के चयन के लिए मुख्य मंत्री नितीश कुमार को अधिकरत कर दिया इसके बाद शाम के हुई बैठक के बाद एक शादी समारों में मुख्य मंत्री नितीश कुमार और केवरिये मंत्री आरसेपी सिंग के मुलाकात हुई माना जा रहा था कि दोनों नेताओं के बीच रात सभा के उमिदवार के मसले पर बातशीत हो सकती है लेकिन इनके मुलाकात के बाद जो तस्वीर सामने आई है वो अपने आप में ही बहुत कुछ बया करने के लिए काफी है चादिस अमारों में मौजबुद लोग भी यह बात कह रहे हैं कि नितीश कमार और रसीपी सिंग के बीच में बहुत ज्यादा बातचीत नहीं हुई है जेडियू के सुत्र बताते हैं कि पचले कई दिनों से मुख्यमांतरी नितीश कुमार और रसेपी सिंग के मुलाकात नहीं हुई है और अभी भी यह शंसाय बरकरार है कि रसेपी सिंग को तीसरी बार राजसभा का उमिदवार बनाया जाएगा या नहीं कि छेडियू का एक बड़ा धरया चाता है कि रसेपी सिंग को राजसभा का उमिदवार नहीं बनाया जाए बलकि उनकी जगा पर पार्टी की ओर से अलिल हेग्रे जैसे ही किसी कमर्थ कारकरता को राजसभा का उमिदवार बनाया जाए और यही वज़ाए कि जो तस्वीरे सामने आई है वो शादिस अमारों की है जहाँ पे रसीपी सिंग और सीम नितीश कुमार दोनों ही पहुँचे थे लेकिन इन दोनों के बीच ना तो किस भी तरह की कोई बातचीत हुई और ना ही सही से इन दोनों की मुलाकात ही हो पाई जेडियों के सूतरों की अगर हम माने तो पहले तो ये चर्चा हो रही थी कि शायद सीम नितीश कुमार आरसेपी सिंग से रासवा चुनाव को लेकर मंथन कर सकते हैं बातचीत कर सकते हैं लेकिन इन दोनों के बीच कोई बातचीत नहीं हुई है यानि कि ये कहना बलकुल भी घलत नहीं होगा कि इस वक्त जो है रसेपी सिंग और मुख्यमांतरी नितीश कुमार के बीच की जो दूडिया है वो इन तस्वीरों से ही जाहिर हो रही है ऐसे में आगे कैंडिडेट का चुनाव किस तरह से मुख्यमांतरी नितीश कुमार की बहुत कुछ बया कर रही है कि आखर इस वक्त सिंदीश कुमार और रसेपी सिंग के बीच के रश्ते कैसे हैं फिलाल के इतना ही जादा अपडेट के लिए आप बने रहें ये न्यूस फोर नेशन के साथ नमस्कार